हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल J P CLASSES पे। इससे पहले के वीडियोज़ में हम लोग कक्षा छः के समाजिक विज्ञान यानी इतिहास के चैप्टरों का अध्ययन कर रहे थे और चैप्टरों के अध्याय में हम लोग chapter 8 तक का अध्याय कर चुके हैं। आज का सेशन chapter 9 को हम लोग देखने वाले हैं। आज का सेशन में हम लोग chapter 9 देखेंगे, जिसका नाम है, chapter 9 का नाम है व्यापारी, राजा और तीर्थयात्री। व्यापारी का मतलब व्यापार करने वाले जो लोग होते थे, राजा यानी जो राजा लोग थे, राज्य करने वाले राजा, तीर्थयात्री मतलब यात्रा करने वाले, धार्मिक स्थलों पर भी और ऐसे भी यात्रा करने वाले लोगों को तीर्थयात्री के नाम से इसमें कहा गया है। तो आज के सेशन में हम लोग अध्याय 9 chapter 9 जो कि कक्षा 6 का इतिहास का है, उसको आज हम लोग अध्ययन करने वाले हैं। और इससे पहले के चैप्टर अगर आप लोग नहीं देखे हैं तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो अब वहाँ से आप जाकर चैप्टर वाइज देख सकते हैं। चलिए देखते हैं, आज का सेशन शुरू करते हैं। बाजार में घूमती जागनी। जागनी नाम की एक लड़की है यानी गर्ल्स है, वह बाजार में घूम रही थी और वह क्या देखती है उसके बारे में दिया गया है। तो चलिए हम देखते हैं। जागनी अपने गांव के मेले की आस लगाए बैठी थी। जो जागनी नाम की लड़की थी उसके गांव में मेले लगते हैं, तो उस मेले के आस लगाए वह बैठी हुई थी कि कब मेला लगेगा और वह जाएगी। स्टील के चमकदार बर्तन, रंग बरी रंग बिरंगी प्लास्टिक की बाल्टियाँ, शोख रंगों के फूलों के प्रिंटों वाले कपड़े, चाबी से चलने वाले मज़ेदार खिलौने उसे बहुत अच्छे लगते थे। उसे क्या क्या अच्छे लगते थे? चमकदार बर्तन जो होते थे, रंग बिरंगे प्लास्टिक के जो बाल्टियाँ थी, शोख रंगों के फूल के प्रिंटों वाले कपड़े, चाबी से चलने वाले मज़ेदार खिलौने उसे बहुत अच्छे लगते थे। किसे लगते थे? तो जो जागनी नाम की लड़की है उसे। इन चीज़ों को बेचने वाले दुकानदार बसों या ट्रकों पर आते थे। इन चीज़ों को जो बेचा करते थे वह दुकानदार क्या से आते थे? या तो बस के माध्यम से आते थे या ट्रकों के माध्यम से आते थे और रात को अपना सामान समेट कर वापस चले जाते थे। और जैसे ही रात होता था वह अपना सामान वापस समेट कर चले जाते थे। जागनी को हैरानी होती थी कि ये लोग हमेशा इस तरह क्यों घूमते हैं। जागनी को इस बात से हैरानी हुई कि लोग हमेशा, ये लोग जो होते हैं व्यापारी लोग, वह इस तरह से हमेशा क्यों घूमते हैं, घूमते रहते हैं। तो उसकी माँ ने बताया, किसकी माँ? जागनी के माँ ने बताया कि वे लोग व्यापारी थे। वे लोग क्या हैं? व्यापारी थे। वे चीज़ों को उन जगहों से खरीदते थे जहां ये बनाए जाते हैं और फिर उन्हें मेलों में बेचते थे और कई जगहों पर बेचा करते हैं व्यापारी।
उसकी माँ ने बताया कि जो ये लोग आते हैं उन्हें व्यापारी कहा जाता है और ये चीज़ों को उन जगहों से खरीदते हैं जहाँ पर इसकी निर्माण होती है, जहाँ पे इसे बनाया जाता है और ये फिर उन्हीं मेलों में लाकर उन्हें बेचा करते हैं। अब चलिए अगला टॉपिक है व्यापारी, व्यापार और व्यापारियों के बारे में जानकारी। व्यापार और व्यापारियों के बारे में जानकारी। तो अध्याय आठ में तुमने उत्तर काले के, जैसे कि chapter 8 में हम लोग पढ़े थे, उत्तर काले में पॉलिश वाले बर्तनों के बारे में पढ़ा था। ये खूबसूरत बर्तन खास तौर पर इनकी कटोरियाँ तथा थालियाँ इस उपमहाद्वीप के अनेक पुरा स्थलों से मिले हैं। जो इनकी कटोरियाँ और थालियाँ होती थी वह इस उपमहाद्वीप के, मतलब जिस महाद्वीप में हम लोग हैं, उपमहाद्वीप के अनेक पुरा स्थलों से मिले हैं। तो पुरा स्थलों के बारे में हम लोग डिस्कस कर चुके हैं chapter 1 या 2 में ही कि पुरा स्थल उन जगहों के कहते हैं जहाँ पे किसी चीज़ का होने का साक्ष्य मिलता है, प्रमाण मिलता है, उस स्थान को पुरा स्थल के नाम से जाना जाता है। सवाल उठता है कि इन जगहों पर ये बर्तन कैसे पहुँचे होंगे। अब सवाल यह उठता है कि जो पुरा स्थल है उन जगहों पर ये बर्तन कैसे पहुँचे होंगे। तो ऐसा अनुमान लगाया जाता है कि जहाँ ये बनते थे वहाँ से व्यापारी इन्हें लाकर अलग-अलग जगहों पर बेचते थे। ऐसा अनुमान लगाया जाता है कि जहाँ यह बनता है, मतलब जहाँ पे इनकी निर्माण होती है, वहाँ से व्यापारियों इन्हें ले जाकर अलग-अलग जगहों पर बेचा करते थे। आगे देखते हैं। दक्षिण भारत सोना, मसाले, खास तौर पर काली मिर्च तथा कीमती पत्थरों के लिए प्रसिद्ध है। यहाँ से क्वेश्चन उठ सकता है, यह सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है और साथ में जो कक्षा 6 में है उसके लिए भी, लेकिन कॉम्पिटिटिव एग्जाम के दृष्टि से ज़्यादा महत्वपूर्ण है। यहाँ से सवाल उठ सकता है कि दक्षिण भारत किन किन चीज़ों के लिए प्रसिद्ध था। तो दक्षिण भारत, भारत जो हो था वह सोना, मसाले और ख़ास तौर पर जो काली मिर्च होती है और तथा कीमती पत्थरों के लिए प्रसिद्ध था। कौन? दक्षिण भारत। काली मिर्च की रोमन साम्राज्य में इतनी मांग थी कि इसे काले सोने के नाम से बुलाते थे। काली मिर्च की रोमन साम्राज्य जो था उसमें इसकी इतनी मांग थी कि इसे काले सोने के नाम से भी बुलाया जाता था। व्यापारी इन सामानों को समुद्री जहाज़ों और सड़कों के रास्ते रोम पहुंचाते थे। कहाँ पे पहुंचाते थे? रोम पहुंचाते थे। किस, किस तरह से पहुंचाते थे? तो समुद्री जहाज़ों के माध्यम से या सड़क के रास्तों के माध्यम से रोम में इन चीज़ों को पहुंचाया जाता था। दक्षिण भारत में ऐसे अनेक रोमन सोने के सिक्के मिले। दक्षिण भारत में ही ऐसे अनेक रोमन सोने के सिक्के मिले। इससे यह अंदाज़ा लगाया जाता है कि उन दिनों रोम के साथ बहुत अच्छा व्यापार चल रहा था। उन दिनों जो हुआ करता था उन दिनों में रोम के साथ बहुत ही अच्छा व्यापारी चल रहा था, मतलब आयात निर्यात अच्छा तरह से किया जा रहा था रोम के साथ। क्या तुम बता सकती हो कि यह सिक्के भारत कैसे और क्यों पहुँचे होंगे? तो यह सिक्के भारत क्यों पहुँचे होंगे? जब यहाँ से जब व्यापारी लोग ले जाकर वहाँ पे सामान बेचते थे तो उस तरह से रोम के सिक्के भारत में आ गए होंगे। जैसे किसी चीज़ के लिए विनिमय किया जाता है, मतलब किसी वस्तु को हम किसी को देंगे तो उसके बदले वह कुछ देगा। तो रोम में जब इन लोगों ने काली मिर्च का व्यापार किया करते होंगे तब उन्हें उनके बदले में रोम के सिक्के मिले होंगे, जिससे सिक्के भारत पहुँचे, रोम के सिक्के भारत में पहुँचे। तो इस तरह से यह सवाल का आंसर हो जाता है। आगे चलते हैं। व्यापार से जुड़ी एक कविता है। जो व्यापार हुआ करता था उनसे जुड़ी एक कविता का उल्लेख किया गया है, चलिए उसको हम लोग देख लेते हैं। व्यापार के प्रमाण हमें संगम कविताओं से मिलती है। जो व्यापार है उसका प्रमाण यानी साक्ष्य यानी साबित होता है किस चीज से? संगम कविताओं से। नीचे लिखी कविता में पूर्वी समुद्र तट पर स्थित पुनहार पतन पर लगाए जाने वाले माल का वर्णन मिलता है। जो पुनहार पतन था उस पर लगाए जाने वाला जो माल होता था उसका वर्णन इस कविता में मिलता है। समुद्री जहाज़ों पर लाए गए तेज तरार घोड़े, समुद्री जहाज़ों से ले जाए गए तेज तरार घोड़े, गाड़ियों पर काली मिर्च की गठरियाँ, हिमालय से मिले रत्न और सोना, दक्षिण के पहाड़ियों से चंदन की लकड़ियाँ, दक्षिण सागर के मोती और ये सभी चीज़ें, पूर्वी सागर के मूंगे, गंगा और कावेरी के फसलें, श्रीलंका के आए खदान, म्यांमार के बने मिट्टी के बर्तन और दुर्लभ कीमती आयात। कविता से उल्लिखित चीज़ों को एक सूची बनाओ। क्या तुम बता सकते हो इन चीज़ों का उपयोग किस लिए किया जाता होगा? इन चीज़ों का उपयोग बोला जा रहा है कि जो कविता में उल्लेख किया गया है सभी सामग्री का, उसका एक सूची बनाना है, मतलब सूची तैयार करना है और बताना है कि इन चीज़ों को किस लिए उपयोग किया जाता था। व्यापारियों ने कई समुद्री रास्तों का खोज निकाले। जो व्यापारी हुआ करते थे वह समुद्री रास्ता को कई तरह से खोजे और कई समुद्री रास्तों को उन्होंने खोज निकाला। इनमें से कुछ समुद्र के किनारे चलते थे, कुछ अरब सागर और बंगाल की खाड़ी पार करते थे। इनमें से जो व्यापारी होते थे कुछ समुद्र के किनारे किनारे से चला करते थे और कुछ अरब सागर और बंगाल की खाड़ी को भी पार किया करते थे। नाविक मानसूनी हवा का फायदा उठाकर अपनी यात्रा जल्दी पूरी कर लेते थे। जो नाविक होते थे यानी नाव चलाने वाले, वह मानसूनी हवा का फायदा उठाकर, माने जो मानसूनी हवा उठ चलता था उसकी फायदा उठाकर यह अपनी यात्रा जल्दी पूरी कर लेते थे। इन्हें एफर्ट नहीं लगाना पड़ता था, हवाओं के कारण वह अपनी यात्रा जल्दी पूरी कर लेते थे। ये अफ्रीका या अरब के पूर्वी तट के इस उप महाद्वीप के पश्चिमी तट पर पहुंचना चाहते थे। यह जो थे अफ्रीका या अरब के पूर्वी तट से इस उप महाद्वीप के पश्चिमी तट तक पहुंचना चाहते थे। तो दक्षिण पश्चिम के मानसून के चल चलना पसंद करते थे। इन लंबी यात्राओं के लिए मजबूत जहाज़ों का निर्माण किया जाता था। यह जो यात्रा हुआ था, नाविक का जो यात्रा हुआ करता था, इनके लिए मजबूत जहाज़ों का निर्माण किया जाता था। समुद्र तट से लगे राज्य, समुद्र के तट से लगे राज्य। अगला टॉपिक आता है कि समुद्र के तट से मतलब समुद्र के किनारे कौन-कौन से राज्य बसा करते थे और लगे लगे राज्य का मतलब कौन-कौन से समुद्र तट के किनारे राज्य हुआ करते थे। तो इस उपमहाद्वीप के दक्षिण भाग में बड़ा तटीय प्रदेश है। इस उपमहाद्वीप मतलब भारत उपमहाद्वीप जो है, इसके सबसे बड़ा तटीय प्रदेश दक्षिण भाग में लगा होता है। इनमें से बहुत से पहाड़, पठार और नदियाँ के नदी के मैदान हैं। नदियों के मैदानी इलाकों में कावेरी का मैदान सबसे उपजाऊ है। जो कावेरी का मैदान है वह सबसे अधिक उपजाऊ है। मैदानी इलाकों तथा तटीय इलाकों के सरदारों को राजाओं के पास धीरे-धीरे काफ़ी संपत्ति और शक्ति हो गई। जो मैदानी इलाका और तटीय इलाका के सरदार या राजा होते थे उनके पास धीरे-धीरे काफ़ी संपत्ति और शक्ति हो गई। संगम कविताओं में मुनिवेदार की चर्चा मिली है। मुनिवेदार की चर्चा मिलती है किसमें? संगम कविता में। यह एक तमिल शब्द है जिसका अर्थ तीन मुखिया है। इस प्रयोग का तीन शासक परिवार के मुखिया के लिए किया गया है। ये, ये थे चोल, चेल और चोल, चेर और षड्यंत्र। यह तीन प्रकार के मुखिया हुआ करते थे, चोल, चेर तथा मानचित्र सेवन पृष्ठ 105, जो कि करीब 2300 साल पहले दक्षिण भारत में काफ़ी शक्तिशाली माने जाते थे। जो चोल, चेल थे, चेर और यह तीनों जो हुआ करते थे वह अधिक शक्तिशाली माने जाते थे।
इन तीनों मुखियाओं के अपने दो दो सत्ता केंद्र थे। इन तीनों जो मुखिया होते थे, चोल, चेर और संयंत्र, इन तीनों का अपना अपना दो दो सत्ता केंद्र हुआ करता था। इनमें से एक तटीय हिस्से और दूसरा अंदरूनी हिस्सों में था। इनमें से एक तटीय हिस्सा में इनका राज्य होता था केंद्र का, और एक अंदरूनी हिस्से मतलब अंदर जहाँ पे ये लोग रहते थे वहाँ पर इनका होता था। इस तरह छह केंद्रों में से दो महत्वपूर्ण, दो बहुत महत्वपूर्ण थे। एक चोलों का पतन पुहार या कावेरी पट्टिनम और दूसरे संयंत्रों की राजधानी मैदुरो। तो यहाँ से भी क्वेश्चन उठ सकता है कि जो छह केंद्रों में से दो महत्वपूर्ण केंद्र कौन कौन से थे? एक चोलों का पतन का पुनहार कावेरीपट्टनम और दूसरा संयंत्रों की राजधानी मदुरै। तो यह सभी बातें ध्यान रखने योग्य है। ये मुखिया लोग नियमित कर के बजाय उपहारों की मांग करते थे। ये लोग नियमित कर वसूलने के बजाय क्या करते थे? उपहार का मांग किया करते थे। कभी-कभी ये सैनिक अभिमान अभियानों पर भी निकल पड़ते थे। कभी-कभी यह सैनिक अभियानों पर निकल पड़ते थे और आसपास के इलाकों को शुल्क वसूल कर लाते थे, मतलब वहाँ से कुछ भी उपहार वसूल कर लाते थे। इनमें से कुछ धन वे अपने पास रख लेते थे, बाकी अपने समर्थकों, नेता, रिश्तेदार, सिपाहियों तथा कवियों के बीच बांट देते थे। जो उपहार वह गांव के इलाकों, आसपास के इलाकों से वसूला करते थे, उसका कुछ हिस्सा अपने पास रखते थे, बाकी समर्थक, नेता, कवियों और सिपाहियों के बीच बांट दिया करते थे। अनेक संगम कविताओं के उन मुखियाओं की प्रशंसा में कविता लिखी गई है जो उन्हें कीमती जवाहरात, सोने, घोड़े, हाथी, रथ या सुंदर कपड़े दिया करते थे। कविताएं में केवल उन लोगों का जिक्र है जिन जो कीमती चीज उपहार में दिया करते थे, जैसे कीमती चीज में सोने, घोड़े, हाथी, रथ या सुंदर कपड़े दिया करते थे, उनकी कविताएं में वर्णित किया गया है, यानी प्रशंसा किया गया है। इसके लगभग 200 वर्षों के बाद पश्चिम भारत में सन सातवाहन नामक राजवंश का प्रभाव पड़ गया, बढ़ गया। इसके बाद 200 वर्षों के बाद वहाँ पे किसका आया? सातवाहन नामक राजवंश का प्रभाव बढ़ा, मतलब वहाँ पे सातवाहनों का सबसे प्रमुख राज गौतमी पुत्र श्री सतकर्णी था। उसके बारे में हमें उसकी माँ गौतमी बलश्री द्वारा दान किए गए एक अभिलेख से पता चलता है। जो सतकर्णी था, श्री सतकर्णी गौतमी के पुत्र था और जो कि सातवाहन नामक राजवंश का राजा हुआ करता था। तो उसके बारे में किससे हमें साक्ष्य मिलता है? तो गौतमी बलश्री द्वारा दान किए गए एक अभिलेख से पता चलता है। वह अन्य सभी सातवाहन शासक दक्षिणापथ के स्वामी कहे जाते थे। जो सातवाहन शासक हुआ करते थे वह दक्षिणापथ के स्वामी कहे जाते थे। दक्षिणापथ का शाब्दिक अर्थ होता है दक्षिण की ओर जाने वाला रास्ता। दक्षिणापथ का शाब्दिक अर्थ क्या होता है कि दक्षिण की तरफ जाने वाले रास्ता। पूरे दक्षिण क्षेत्र के लिए यही नाम प्रचलित था। पूरे दक्षिण क्षेत्र के लिए सातवाहन का जो शासक हुआ करते थे उनका नाम प्रचलित था, मतलब प्रचलन में था। श्री शातकर्णी ने पूर्वी पश्चिम पश्चिमी तथा दक्षिणी तटों पर आसानी से सेनाएं भेजी। जो श्री शातकर्णी था, जो कि सातवाहन नामक राजवंश का राजा था और गौतमी बलश्री का पुत्र था, उसने पूर्वी और पश्चिमी दक्षिण तटों पर अपनी सेना को आसानी से भेजा था। क्या तुम बता सकती हो कि श्री शातकर्णी तटों पर नियंत्रण क्यों करना चाहता था? तो हो सकता है कि नियंत्रण वह इसलिए करना चाहता था क्योंकि तटवर्ती क्षेत्र के इलाकों में उपजाऊ जमीन ज़्यादा थे और यहाँ पे अनेक तरह के संपदाएं मिलते थे, जैसे कि कविता में ऊपर वर्णित किया गया है। रेशम मार्ग की कहानी। अब रेशम मार्ग की अगला टॉपिक आता है रेशम मार्ग की कहानी। history का जो है, history का क्रमबद्ध ज्ञान होता है कि chapter wise chapter पढ़ने से ही सब कुछ अच्छी तरह से समझ में आता है। इसलिए आप लोग से रिक्वेस्ट है कि सभी chapter को आप लोग ध्यान से देखें और समझने का प्रयास करें। मेरा कोशिश रहता है कि मैं अच्छा से अच्छा समझा सकूं। अगर कोई त्रुटि होती है यानी गलतियां होती है तो आप कमेंट के माध्यम से हमें बता सकते हैं, उसमें सुधार की जाएगी। अगला टॉपिक है रेशम मार्ग की कहानी। कीमती चमकीले रंग और चिकनी मुलायम बनावट की वजह से रेशमी कपड़े अधिकांश समाज के बहुमूल्य माने जाते थे। जो रेशम के कपड़े होते थे वह मुलायम चिकनी और बनावट की वजह से रेशमी कपड़े के जो बहुमूल्य माने जाते थे, मतलब अधिक मूल्य प्रदान किया जाता था रेशम के कपड़ों का। रेशमी कपड़ा तैयार करना एक जटिल प्रक्रिया होता था। जो रेशमी कपड़ा है उसको बनाना बहुत ही कठिन प्रक्रिया माना जाता माना जाता था। रेशम के कीड़े के से कच्चा रेशम निकालकर सूत कताई होती और फिर उससे कपड़ा बुना जाता था, यानी बहुत ही लंबा प्रोसेस होता था और बहुत ही मेहनत लगती थी इसमें। रेशम बनाने की तकनीक का आविष्कार सबसे पहले चीन में करीब आज से सात हज़ार साल पहले हुआ था। यहाँ से एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आ सकता है कि रेशम बनने की तकनीक का आविष्कार सबसे पहले कहाँ पे हुआ था और कब हुआ था? तो सबसे पहले चीन में हुआ था और आज से लगभग सात हज़ार साल पहले हुआ था। इस तकनीक को उन्होंने हजारों साल तक बाकी दुनिया से छुपाए रखा। जो चीन है वह इस तकनीक को मतलब इस तरीकों को बहुत सालों तक मतलब हजारों सालों तक पूरी दुनिया से छुपाए रखा। पर चीन से पैदल घोड़ों या ऊँटों पर कुछ लोग दूर दूर की जगहों पर जाते थे और अपने साथ रेशमी कपड़े भी ले जाते थे। जिस रास्ते से ये लोग यात्रा करते थे वह रेशम मार्ग यानी सिल्क रूट के नाम से प्रसिद्ध हो गया। जो चीन के लोग थे वह रेशमी कपड़ों को घोड़े या ऊँट के माध्यम से दूर दराज जगहों पर जाया करते थे और जिस रास्ते से ये लोग जाते थे उस रास्ता का नाम पड़ा सिल्क रूट यानी रेशम मार्ग के नाम से प्रसिद्ध हो गया। कभी-कभी चीन के शासक, जो चीन के शासक यानी राजा होते थे, ईरान और पश्चिमी एशिया के शासकों को उपहार के तौर पर रेशमी कपड़े भेजते थे। जो चीन का शासक था, ईरान और पश्चिमी एशिया के शासकों को उपहार के तौर पर रेशमी कपड़े भेजा करती थी। यहाँ से रेशम के बारे में जानकारियाँ और भी पश्चिम की ओर फैल गई। इसके कारण जब उन्होंने तो उपहार के रूप में पश्चिमी एशिया के शासकों को कपड़े भेजा तो उससे रेशम के बारे में जानकारियाँ की भी पश्चिम की ओर फैल गई, मतलब पश्चिम इलाके की ओर फैल गई। और 2000 साल पहले रोम के शासकों को धनी लोगों के बीच रेशमी कपड़े पहनना एक फैशन बन गया था। आज से 2000 साल पहले रोम के शासकों और धनी लोगों के बीच रेशमी कपड़ा पहनना एक फैशन बन गया था। इसकी कीमत बहुत ही ज़्यादा होती थी। जो रेशमी कपड़े होते थे उसकी कीमत बहुत ही ज़्यादा होती थी, क्योंकि उसकी कीमत क्यों ज़्यादा होती थी? क्योंकि चीन से इसे लाने में दुर्गम पहाड़ी और रेगिस्तानों को रास्ते होकर जाना पड़ता था। यही नहीं, रास्ते के आसपास रहने वाले लोग व्यापारियों से यात्रा शुल्क भी मांगा करते थे। इसके कारण जो रेशमी कपड़ा था उसकी मूल्य अधिक हुआ करती थी। मानचित्र इतना, इसमें सिल्क रूट तथा उसकी शाखाओं को दिखाया गया है। जो मानचित्र छः है उसमें सिल्क रूट और उसकी चित्र के दिखाया गया है। कुछ शासक इसके बड़े-बड़े हिस्सों पर अपना नियंत्रण करना चाहते थे। जो कुछ शासक हुआ करते थे इसके बड़े-बड़े हिस्सों पर अपना नियंत्रण करना चाहते थे और क्योंकि इस रास्ते पर यात्रा कर रहे व्यापारी उन्हें कर शुल्क और तोहफे के जरिए लाभ मिलता था। इसके बदले ये शासक इन व्यापारियों को अपने राज्य से गुजरते वक्त लुटेरों को आक्रमण से सुरक्षा दिया करते थे।
सिल्क रूट पर नियंत्रण रखने वाले शासकों में सबसे प्रसिद्ध जो शासक था वह कुषाण थे। करीब आज से 2000 साल पहले मध्य एशिया तथा पश्चिमोत्तर भाग का इनका शासन था। जो कुषाण थे इनका शासन कहाँ पर था? तब मध्य एशिया और पश्चिमोत्तर भारत पर इनका शासन हुआ करता था। पेशावर और मथुरा इनके दो मुख्य शक्तिशाली केंद्र थे। पेशावर और जो मथुरा था इनके दो मुख्य शक्तिशाली केंद्र था। किसका था? तो कुषाण का था। तक्षशिला में भी इनकी ही राज्य का हिस्सा था। तक्षशिला जो था वह भी इनका राज्य का ही एक हिस्सा था। इनके शासनकाल से ही सिल्क रूट की एक शाखा मध्य एशिया से होकर सिंधु नदी के मुहाने के पत्तनों तक जाती थी। फिर यहाँ से जहाज़ों द्वारा रेशम पश्चिमी की ओर रोमन राज्यों तक पहुँचाया जाता था। मतलब शुल्क रूट जो था उससे जहाज़ों और रेशमी के द्वारा पश्चिम रोमन साम्राज्य तक पहुँचाया जाता था रेशमी कपड़ों को। इस उपमहाद्वीप में सबसे पहले सोने के सिक्के जारी करने वाले शासकों में से कुषाण थे। सबसे पहले यहाँ पे सोने का सिक्का जारी कौन किया था? तो कुषाण किए थे। सिल्क रूट पर यात्रा करने वाले व्यापारी इनका उपयोग किया करते थे। जो सिल्क रूट था उस पर यात्रा करने वाले व्यापारी इनका उपयोग किया करते थे। सिल्क रूट पर गाड़ियों का उपयोग क्यों कठिन होता था? तो क्यों कठिन होता था? क्योंकि वह पहाड़ी और रेगिस्तान वाले इलाके होते थे और चीन से समुद्र के रास्ते भी रेशम का निर्यात होता था और इसे ढूंढो समुद्र के रास्ते में, तो यह सब हम लोग मानचित्र में समझ लेंगे। अगला है बौद्ध धर्म का प्रसार। मतलब बौद्ध धर्म का जो प्रसार हुआ वह किस तरह से हुआ? तो कुषाणों का सबसे प्रसिद्ध राजा कनिष्क कनिष्क था। जो कुषाण थे, कुषाणों का सबसे प्रसिद्ध राजा कनिष्क था। उन उसने उन्होंने मतलब करीब आज से 1900 साल पहले शासन किया। 1900 साल पहले शासन किया। उनसे एक बौद्ध परिषद का गठन किया। उन्होंने एक बौद्ध परिषद का गठन किया, मतलब निर्माण किया, जिनमें से एकत्र होने और विद्वान महत्वपूर्ण विषयों पर विचार विमर्श किया करते थे। जो वह गठन हुआ बौद्ध परिषद का, बौद्ध परिषद का गठन किसने किया था? तो जो कुषाण का सबसे प्रसिद्ध राजा कनिष्क थे उसने किया था। और उसमें क्या होता था? तो विद्वानों को एकत्र किया जाता था और वह महत्वपूर्ण विषयों पर विचार विमर्श किया करते थे। बुद्ध की जीवनी बुद्ध चरित्र के रचनाकार कवि अश्वघोष कनिष्क के दरबार में रहते थे। बुद्ध चरित्र के जो रचनात्मक कवि थे वह अश्वघोष थे, जो कि कनिष्क के दरबार में ही रहा करते थे। अश्वघोष तथा अन्य बौद्ध विद्वानों ने अब संस्कृत में लिखना शुरू कर दिया था। जो अश्वघोष थे तथा उनके अन्य बौद्ध विद्वानों ने क्या किया था कि संस्कृत में लिखना प्रारंभ कर दिया था।
यह कुछ मानचित्र है, सांची के सपूत का एक मूर्ति चित्र है। यहाँ इस वृक्ष पर उन्होंने नीचे खाली स्थान को देखो, मूर्ति यह बताते हैं कि खुदाई करके यह मूर्ति बनाई गई। बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति इसी वृक्ष के नीचे हुई थी। यह जो वृक्ष, यह जो चित्र दिखाया गया है, इसी वृक्ष के नीचे बौद्ध का ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। इस समय बौद्ध धर्म के एक नई धारा महायान का विकास हुआ। एक नई धारा का विकास हुआ। बौद्ध का, बुद्ध धर्म का एक नई धारा जो कि महायान का विकास हुआ। इसकी दो मुख्य विशेषताएं थी। जो महायान था उसकी दो मुख्य विशेषताएं थी। पहले, पहला विशेषता क्या थी? तो मूर्ति में बुद्ध की उपस्थिति सिर्फ कुछ संकेतों के माध्यम से दर्शाई जाती थी और मिसाल के तौर पर उनकी नवीन प्राप्ति को पीपल के पेड़ के मूर्ति दर्शाया जाता था। पर अब बुद्ध की प्रतिमा बनाए जाने लगी और इनमें से अधिकांश मथुरा में तो कुछ तक्षशिला में बनाने, बनाई जाने लगी। जो बुद्ध थे उनकी ज्ञान की प्राप्ति पीपल के पेड़ के नीचे हुआ था, तो उसी के संदर्भ में मूर्ति द्वारा दर्शाया गया बुद्ध की प्रतिमाएं बनाने जाने लगे और अधिकांश प्रतिमाएं मथुरा में बनाए जाने लगे और कुछ तक्षशिला में बनाए जाने। ये दोनों जगहों का जिक्र हमने चैप्टर पीछे भी कर चुके हैं, तो आप लोग कृपया शुरू से ही अनुरोध कर रहे हैं सभी चैप्टर को लाइन वाइज देखें, तभी अच्छी तरह से समझ में आएगा। और दूसरा परिवर्तन था कि बोधिसत्व आस्था को लेकर आया। जो आस्था हुआ करता था, देवी देवताओं या कुछ चीज़ का आस्था लेकर आया था। दूसरा परिवर्तन बौद्ध धर्म का यह था। बौद्ध धर्म उन्हें कहते हैं जो ज्ञान की प्राप्ति के बाद एकांत वास करते हैं, उन्हें ध्यान साधना कर सकते थे। जो बोधिसत्व उन्हें कहा जाता है, जो बोधिसत्व होते थे उन्हें कहा जाता था जो ज्ञान प्राप्ति के बाद एकांत वास करते हैं, मतलब अकेले रहना पसंद करते हैं और जहाँ पे ध्यान साधना कर सकते थे। लेकिन ऐसा करने के बजाय वे लोग शिक्षा देने और मदद करने के लिए सांसारिक परिवेश में भी रहना ठीक समझने लगे। अब उन लोग क्या किया कि जब ज्ञान की प्राप्ति हुई तो वह सांसारिक परिवेश में रहना प्रारंभ किया जहाँ पे लोग रहते थे, और उन्होंने उन लोगों को क्या करना शुरू कर दिया कि धीरे धीरे सभी को ज्ञान देना और ठीक समझाने लगे। धीरे धीरे बोधिसत्व की पूजा काफ़ी लोकप्रिय हो गई और पूरे मध्य एशिया, चीन और बाद में कोरिया तथा जापान तक भी फैल गई। धीरे धीरे इन चीज़ों का क्या होने लगी, पूजा होने लगी। काफ़ी दिनों के बाद इन सब चीज़ों का पूजा पाठ होने लगा और लोकप्रिय इनके द्वारा बढ़ते गया और पूरे मध्य एशिया, चीन और बाद में कोरिया तथा जापान जैसे भी राज्यों में फैल गई। एक मिनट, तो इस तरह से पूरे जापान तक भी फैल गई थी। चलिए अब आगे देखते हैं।
बौद्ध धर्म का प्रचार पश्चिमी तथा दक्षिणी भारत में भी हुआ, जहां बौद्ध भिक्षुओं के रहने के लिए पहाड़ों में दर्जनों गुफाएं खोदी गई। जो बौद्ध धर्म का प्रचार है पश्चिमी और दक्षिणी भारत में भी होने लगा और जहां पर बौद्ध जो भिक्षुअन रहते थे, जो मतलब जो सन्यासी लोग थे, उनके रहने के लिए पहाड़ों में दर्जनों भर गुफाएं खोदी गई। इनमें से कुछ गुफाएं राजा और रानियों के आदेश पर बनाई गई थी, तो कुछ व्यापारियों तथा कृषकों द्वारा भी बनाया गया था। इनमें से ज़्यादातर गुफाएं पश्चिमी घाट के दर्रों के पास बनाई गई है और दक्कन के शहरों तथा तटीय समुद्र बंदरगाह इन्हें जोड़ने वाली सड़कें भी इन्हीं दर्रों से होकर गुजरती थी। ऐसा लगता था कि यात्रा करने वाले व्यापारी इन गुफा वाले मठों में विश्राम के लिए रुकते थे। जो यह गुफा बनाए जाते थे उसमें जो व्यापारी होते थे वह विश्राम करने के लिए भी रुका करते थे। बौद्ध धर्म दक्षिण पूर्व की ओर श्रीलंका, म्यांमार, थाईलैंड तथा इंडोनेशिया सहित दक्षिण पूर्व एशिया के अन्य भागों में भी फैलने लगा था। थेरवाद नामक बौद्ध धर्म का आरंभिक थेरवाद नामक बौद्ध धर्म का आरंभिक रूप इन क्षेत्रों में कहीं अधिक प्रचलित था। जो इन जब भी म्यांमार, थाईलैंड और इंडोनेशिया था, इन सब में थेरवाद नामक बौद्ध धर्म का आरंभिक रूप इन क्षेत्रों में कहीं अधिक था, मतलब ज़्यादा हुआ करता था। यह जो मथुरा में बनी बुद्ध की प्रतिमा का चित्र है और तक्षशिला में बनाई गई बुद्ध का तस्वीर है। और ये है कार्ले की गुफाएं महाराष्ट्र में, कार्ले की गुफा जो कि महाराष्ट्र में स्थित है। इस तीर्थयात्रियों की जिज्ञासा, जो तीर्थयात्री होते थे वो उनका जिज्ञासा किस तरह से होता था यात्रा करने की। तब व्यापारी काफिलों में तथा जहाज़ों पर दूर दूर जाया करते थे। जो व्यापारी होते थे काफिलों में, मतलब पूरे समूह यानी काफिला उन्हें कहा जाता है जिसमें एक बड़ा समूह के द्वारा कुछ कार्य करने के लिए जाया जाता था। तो काफिला जहाज़ों पर दूर दूर जाया करते थे। बहुत से तीर्थयात्री भी उनके साथ यात्रा पर निकल पड़ते थे। तीर्थयात्री मतलब जो कि प्राचीनतम जो जैसे बुद्ध जिस तरह से मान लें कि बुद्ध को जैसे मानने लगे थे, पूजा पाठ करने लगे थे, तो उस स्थान पर जाने के लिए जो उत्साहित होते हैं उन्हीं लोग को तीर्थयात्री कहा जाता है। तो तीर्थयात्री वे स्त्री पुरुष होते थे जो प्रार्थना प्रार्थना के लिए पवित्र स्थानों की यात्रा किया करते थे, जो कि प्रार्थना के लिए पवित्र स्थानों जैसे बुद्ध का मंदिर या मंदिर वगैरह इन जगहों पर जो यात्रा करते थे उन्हें तीर्थयात्री कहा जाता था।
इसी तरह भारत की यात्रा पर आई चीन बौद्ध तीर्थयात्री का फासियन काफ़ी प्रसिद्ध हुआ। फाशियन काफ़ी प्रसिद्ध हुआ। भारत में जो यात्रा आया चीनी बौद्ध तीर्थयात्री फासी फासियन काफ़ी प्रसिद्ध था। वह करीब 1600 साल पहले आया था और स्वयं तंसांग चौदह साल पहले भारत आया। स्वयं तंस्याग जो था वह चौदह साल पहले भारत आया और उसके करीब पचास साल बाद इंतिसा आया। वे सब बुद्ध के जीवन से जुड़ी जगहों और प्रसिद्ध मठों को देखने के लिए भारत आए थे। ये जो नाम के व्यक्ति हुआ करते थे वह बुद्ध के प्रसिद्ध मठों को देखने के लिए भारत में आए थे। इनमें से प्रत्येक तीर्थयात्री ने अपना यात्रा का वर्णन लिखा है। इन्होंने अपनी यात्रा के दौरान आई मुश्किलों के बारे में भी लिखा है। इन यात्राओं में कई वर्ष लग जाया करते थे, जिन्हें देश के मठों को उन्होंने देखा, उनके बारे में उन्होंने लिखा, उन किताबों के बारे में भी उन्होंने लिखा जिन्हें वे अपने साथ ले गए थे। वे उन किताबों के मतलब सब चीज़ के बारे में वर्णन किए। जो लोग बुद्ध के मठों को देखने आया करते थे, प्रतिमा को देखने आया था, तो उन तीर्थ यात्रियों ने अपने अपने अनुशासन ढंग से, अपने अपने क्षेत्र से, अपने अपने दृष्टिकोण से लिखे, किताबें भी लिखे और उनके बारे में भी लिखे। फासियन ने अपने घर चीन वापस लौटने के लिए अपनी यात्रा बंगाल से शुरू की। वह व्यापारियों के एक जहाज पर चढ़ा। मुश्किल से वह दो से वे दो दिन ही चल पाए थे कि एक समुद्री तूफान में फंस गए। व्यापारी अपने जहाज को डूबने से बचाने के लिए उनमें से अपने माल को फेंक कर जहाज को हल्का करने की कोशिश करने लगे। फासियन ने कभी अपने सामान को तो फेंक दिया, पर अपनी उन पांडुलिपियों और बुद्ध की मूर्तियों को नहीं फेंका जिन्हें उसने अपनी भारतीय यात्रा के दौरान संकलित की थी, मतलब जमा किया था। अंततः तेरह दिनों के बाद आंधी रुकी। उन्हें समुद्र का वर्णन इस प्रकार किया है। समुद्र असीम है। समुद्र क्या है? असीम है। सूर्य, चांद या तारों की गति को देखो, बिना यह पता लगाना कि असंभव है कि पूर्व किधर है। सूर्य, चांद या तारों की गति को देखे बिना यह पता लगाना असंभव है कि पूर्व किधर है या पश्चिम किस दिशा में है। अगर बरसात और अंधेरा हो तो जहाज को हवा के रुख में ले जाने के अलावा और कोई चारा नहीं होता। इसी प्रकार वह वर्णन किया कि समुद्र असीम है, जैसे कि सूर्य और चांद के देखे बिना हम गति की यह निर्धारित नहीं कर सकते कि पूर्व और पश्चिम किधर है। उसी प्रकार अगर बरसात और अंधेरा में जहाज को हवा के रुख में ले जाने के अलावा भी और कोई चारा नहीं है। जावा पहुंचने के उसने नब्बे दिन में ज़्यादा लगे। उन्हें जावा पहुंचने में उसे नब्बे दिन से भी ज़्यादा लग गए। वह पाँच महीने तक रुके। इसके बाद दूसरे व्यापारी जहाज में चढ़कर वह चीन पहुंचे। जो जो फासियन चीन जो थे तीर्थयात्री, वह इस तरह से अपनी कठिनाइयों को उल्लेख करते हैं। सेवन त्यात्संग भूभाग से उत्तरी पश्चिम मध्य एशिया होकर चीन वापस लौटा। उसने सोने, चांदी और चंदन की लकड़ियां की बनी बुद्ध की प्रतिमा तथा 600 से भी ज़्यादा पांडुलिपियां एकत्र जमा कर, कर किए थे। इन्हें लगभग 20 घोड़ों पर लाद कर ले गया। फिर इनमें से 50 पांडुलिपियां उस समय खो दी गई जब सिंधु नदी पार करते हुए उनकी नाव उलट गई। अपने जीवन का बाकी हिस्सा उसने बची हुई पांडुलिपियों को संस्कृत से चीनी अनुवाद में लिखने की कोशिश की। नालंदा शिक्षा का एक विशिष्ट विशिष्ट केंद्र है। जो नालंदा है वह शिक्षा का क्या है, एक विशिष्ट केंद्र माना जाता है। सेवा सत्संग ने अन्य तीर्थयात्रियों के उस समय के प्रसिद्ध बौद्ध विद्या केंद्र नालंदा यानी बिहार में किया। उसने नालंदा के बारे में इस प्रकार लिखा है, यहाँ के शिक्षक योग्यता तथा बुद्धि में सबसे आगे हैं। बुद्ध के उपदेशों पर वह पूरी ईमानदारी से पालन करते हैं। बुद्ध के उपदेशों का वह पूरी ईमानदारी से क्या करते हैं, पालन करते हैं। मठ के नियम काफ़ी सख्त होते हैं, मतलब बहुत ही कड़ा होता है, जिन्हें सबको मानना पड़ता है, जिन्हें सबको ही मानना पड़ता है। पूरे दिन वाद विवाद चलते ही रहते हैं, जिससे युवा और वृद्ध दोनों ही एक दूसरे की मदद करते हैं। विभिन्न शहरों के विद्वान लोग अपनी शंकाएं दूर करने यहाँ आते थे और अतुक से पहले द्वारपाल के कठिन प्रश्न पूछे थे। उन्हें अंदर जाने की अनुमति तभी मिलती थी जब वे द्वारपाल को सही उत्तर दे पाते थे। दस में से सात आठ सही उत्तर नहीं दे पाते थे। दस में से सात आठ को सही उत्तर नहीं दे पाते थे। जो नालंदा है वह बिहार में स्थित है और वह शिक्षा का केंद्र माना गया और यहाँ पर अच्छे अच्छे विचारों पर विचार विमर्श किया जाता है, वाद विवाद किया जाता है और इसमें भाग लेने वाले को द्वारपाल पर ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं और जो क्वेश्चन सही दे पाता है उसी को प्रवेश किए कराया जाता है, बाकी प्रवेश कराना। संवत नालंदा में क्यों पढ़ना चाहते थे, कारण बताओ। वह इसलिए पढ़ना चाहते होंगे क्योंकि बुद्ध की जो सभी प्रतिमाएं थे और उनके जो विचारधाराएं थे उनके बारे में उनको जानकारियां हासिल करना था। इन्हीं अगला है भक्ति की शुरुआत, मतलब भक्ति की शुरुआत कैसे हुई। तो इन्हीं दिनों देवी देवताओं की भी पूजा चलन भी शुरू हुई थी। जब बुद्ध का सभी तरह से बुद्ध के पालन किया करते थे और बुद्ध के नियमों के अनुसार चलते थे, उसी समय देवी देवताओं का पूजा करना के पूजा पाठ करने के चलन भी शुरू हुई। बाद में हिंदू धर्म यह प्रमुख पहचान बन गई। इनमें शिव, विष्णु, दुर्गा जैसे देवी देवताओं शामिल हैं। जो हिंदू धर्म का पहचान बनी उनमें से शिव, विष्णु और दुर्गा जैसे देवी देवताओं शामिल हैं। इन देवी देवताओं को पूजा भक्ति परंपरा के माध्यम से की जाती थी। भक्ति उस समय काफ़ी लोकप्रिय परंपरा बन गई थी। भक्ति जो था उस समय काफ़ी लोकप्रिय परंपरा बन गई थी। किसी देवी या देवता के प्राप्ति श्रद्धा को ही भक्ति कहा जाता है। किसी भी देवी देवता के प्राप्ति को प्राप्ति श्रद्धा को ही भक्ति कहा जाता है। भक्ति का पथ सबके लिए खुला था, चाहे वह धनी हो या गरीब हो या उच्च जाति को हो या नीच जाति का हो, सभी के लिए भक्ति का मार्ग खुला था, या वह स्त्री हो या पुरुष हो। भक्ति मार्ग की चर्चा हिंदुओं के पवित्र ग्रंथ भगवत गीता में की गई है। जो भक्ति मार्ग है उसकी चर्चा पवित्र ग्रंथ जो भगवत गीता है उसमें की गई है। भगवत गीता महाभारत का एक हिस्सा है। जो भगवत गीता है वह महाभारत का एक हिस्सा है। इसमें भगवान कृष्ण अपने भक्त और मित्र अर्जुन को सभी धर्मों को छोड़कर उनकी शरण में आने का उपदेश देते हैं। इसमें क्या करते हैं, जो भगवान कृष्ण होते हैं वह अर्जुन को सभी धर्मों को छोड़कर अपनी शरण में आने के लिए उपदेश देते हैं, मतलब उन्हें सलाह देते हैं, क्योंकि केवल कृष्ण ही अर्जुन को सारी बुराइयों से मुक्ति दिला सकते थे। इसलिए ये क्यों करते थे, क्योंकि ऐसा केवल कृष्ण ही थे जो अर्जुन को सारी बुराइयों से मुक्ति दिला सकते थे। पूजा यह का यह रूप धीरे धीरे देश के विभिन्न भागों में फैलने लगा और भक्ति मार्ग अपने वा, अपनाने वाले लोग आडंबर के साथ पूजा पाठ करने के बजाय ईश्वर के प्रति लगन और व्यक्तिगत पूजा पर जोर देते थे। यह विष्णु जी का चित्र है, वाराह के रूप में विष्णु जी का चित्र, जो कि मध्य प्रदेश की शानदार मूर्ति विष्णु के वर्ण रूप के पुरानों चैप्टर 11 में इसके बारे में हम लोग पूरी डीपली पढ़ेंगे। भक्ति मार्ग अपनाने वाला का यह मानना है कि अगर अपने आराध्य देवी या देवता की सच्चे मन से पूजा की जाए तो वह उसी रूप में दर्शन देंगे जिसमें भक्त उन्हें देखना चाहते हैं। जो भक्ति मार्ग का अपनाते थे और जो भक्ति मार्ग करने वाले लोग थे उनका यह मानना था कि जो आराध्य देवी देवता हैं वह सच्चे मन से पूजा की जाए, अगर जो सच्चा मन से पूजा करे तो वह उसी रूप में उसे दर्शन देंगे जिस रूप में वह देखना चाहता है। इसलिए आराध्य देवी देवताओं मानव के रूप में भी हो सकते हैं या फिर सिंह, पेड़ या अन्य किसी रूप में, जैसे कि इस विचार में समाज द्वारा स्वीकृत मिल गई थी कि कलाकार देवी देवताओं का एक बढ़ बढ़कर एक खूबसूरत मूर्तियाँ तैयार करने लगे थे। जो कलाकार थे वह भक्ति का मूर्तियाँ भी, देवी देवताओं का मूर्तियाँ भी तैयार करने लगे थे। अगला टॉपिक है भक्ति। भक्ति भज शब्द से बना है। भक्ति जो है भज शब्द से बना है, जिसका अर्थ विभाजन करना या हिस्सेदारी होता है। भक्ति का मतलब क्या होता है? भजन करना, विभाजित करना या हिस्सेदारी। इसका अर्थ यह है कि भक्ति भगवान और भक्त के बीच परस्पर एक अंतर्गत संबंध है। भक्ति भगवान या के प्रति झुकाव है। भगवत का एक अर्थ यह भी है कि जो अपने ऐश्वर्य तथा सुख को भोग भक्तों के साथ बांटता है, यानी भक्त या भगवान अपने देवी देवताओं के भक्त का हिस्सेदार होता है। इस तरह से भक्ति का उल्लेख मिलता है। एक भक्त द्वारा लिखी गई एक कविता। अधिकांश भक्ति साहित्य हमें यह बताते हैं कि धन, ऐश्वर्य या ऊंचे पद के जरिए कभी ईश्वर की आत्मीयता नहीं बन सकती। करीब चौदह सौ साल पहले शिव भक्त अपार द्वारा तमिल में लिखी एक कविता का यह अंश है, अपार एवं वेलाल, जो कि अध्याय आठ था। नष्ट होते अंगों वाली कुष्ठ रोगी, ब्राह्मण की नज़र से निचली जाति का व्यक्ति, कूड़ा करकट बटोर कर अपनी जीविका चलाने वाला इंसान, अगर ये लोग भी गंगा को अपनी जटाओं में छिपा लेने वाले शिव के दास बन जाए तो मैं उनकी आराधना करूँगा, क्योंकि वे मेरे ईश्वर समान हैं। क्योंकि वे मेरे ईश्वर समान हैं। मतलब इस कवि का कहना है कि हर व्यक्ति में ईश्वर का वास होता है, हर व्यक्ति में ईश्वर छुपा होता है। इस तरह से कुछ मान्यता है। आगे है कि देवी देवताओं का विशेष सम्मान होता था, विशेष प्रकार से सम्मान होते थे किनका? देवी देवताओं का। इसलिए विशेष जगहों पर ही इनकी मूर्ति को रखा जाता था। इन स्थानों को मंदिर कहते थे। इन स्थानों को क्या कहते थे? मंदिर कहते थे। जहाँ पर विशेष सम्मान होता था और विशेष जगहों पर इनकी मूर्ति रखा जाता था, उस स्थान को मंदिर कहते थे। और लोग वहाँ पर जाकर भक्ति परंपरा, चित्रकला, शिल्पकला के माध्यम से अभिव्यक्त की प्रेरणा दी जाती थी। हिंदू हिंदू शब्द इंडिया शब्द की तरह ही सिंधु या इंडस से निकला है। यह शब्द अरबों तथा ईरानियों द्वारा उन लोगों के लिए उपयोग किया जाता है जो सिंधु नदी के पूर्व में रहते थे। यही शब्द उनके धार्मिक विश्वास तथा सांस्कृतिक परंपराओं के लिए प्रयुक्त होता था। जो हिंदू था वह सिंधु या इंडस जो था उसी शब्द से निकला था। अब इसी के नाम पर हिंदुस्तान भी पड़ा था।
करीब अन्यत्र। करीब 2000 साल पहले पश्चिम एशिया में ईसाई धर्म का उदय हुआ था। ईसा मसीह का जन्म बेथलेहम में हुआ था, बेथलेहम में हुआ था, जो उस समय रोमन साम्राज्य का हिस्सा था। ईसा मसीह ने स्वयं इस संसार का उद्धारक बताया। उन्होंने दूसरों को प्यार देने और उसी तरह दूसरों पर विश्वास करने का उपदेश भी दिया था। कौन दिया था? तो ईसा मसीह जी। जिस तरह हर व्यक्ति दूसरों से प्यार और विश्वास की उम्मीद करता है, बाइबल में ईसा मसीह ने उपदेश की बातें लिखी। यहाँ इसका एक अंश दिया गया है। धन्य है वे लोग, धन्य है वे लोग जो धर्म और न्याय के लिए भूखे प्यासे रहते हैं, उनकी कामना पूरी होगी। जो दयालु वे धन्य एवं क्योंकि उन्हें दया मिलेगी। धन्य है वो जो दिल से पवित्र हैं, क्योंकि वे ईश्वर के दर्शन कर सकेंगे। और धन्य वे जो शांति स्थापित करेंगे, वही ईश्वर की संतान कहलाएंगे। ईसा मसीह के इस उपदेश साधारण लोगों को बहुत पसंद आया और धीरे धीरे यह पश्चिम एशिया, अफ्रीका तथा यूरोप में भी फैल गई। ईसा मसीह की मृत्यु के सौ साल के अंदर ही भारतीय उपमहाद्वीप के पश्चिम तट पर पहले ईसाई धर्म प्रचारक पश्चिम एशिया से आए। तो इस तरह था कुछ चैप्टर। इसमें कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं जो कि हम लोग शॉर्ट नोट्स में देख लेंगे। तो उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर ले ताकि मेरे आने वाले हर वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। और लाइक, शेयर, कमेंट करना ना भूलें और शेयर ज़रूर करें ताकि किसी का भला हो सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।